हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the science top में। आज की क्लास में हम भारतीय राज्य व्यवस्था का एक नया टॉपिक सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए हैं। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है? ए भाग दो, बी भाग चार, सी भाग तीन और डी भाग पाँच। तो इसका राइट आंसर होगा डी भाग पाँच। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई? ए चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन, बी रेगुलेटिंग अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर, सी भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस और डी भारतीय संविधान। तो इसका राइट आंसर होगा बी रेगुलेटिंग अधिनियम उन्नीस सत्रह सौ तिहत्तर। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। संविधान के व्याख्याकार और संरक्षक कौन है? ए राष्ट्रपति, बी संसद, सी सर्वोच्च न्यायालय, डी भारत का महाधिवक्ता। तो इसका राइट आंसर होगा सी सर्वोच्च न्यायालय। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारतीय संविधान की व्याख्या करने का मुख्य अधिकारी कौन है? ए लोकसभा अध्यक्ष, बी राष्ट्रपति, सी अटॉर्नी जनरल और डी सर्वोच्च न्यायालय। तो इसका राइट आंसर होगा डी सर्वोच्च न्यायालय। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी ए 1950 के संसद के एक अधिनियम द्वारा, बी भारतीय स्वाधीनता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के अधीन, सी भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधीन और डी भारतीय संविधान के द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा सी भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधीन। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। मूल रूप से संविधान में सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीश की व्यवस्था थी? ए छः, बी सात, सी नौ, डी बारह। इसका राइट आंसर होगा बी सात। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीश का प्रावधान किया गया है? ए बीस, बी पच्चीस, सी तीस, डी तैंतीस। तो इसका राइट आंसर होगा डी तैंतीस। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? ए भारत के राष्ट्रपति, बी सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीशों के परामर्श से भारत के राष्ट्रपति, सी सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीशों के परामर्श से भारत के राष्ट्रपति और डी डी सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। तो इसका राइट आंसर होगा ए भारत के राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे।
भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? ए राष्ट्रपति, बी प्रधानमंत्री, सी मुख्य न्यायाधीश, डी मंत्रिपरिषद। तो इसका राइट आंसर होगा ए राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति होती है जब ए कतिपय न्यायाधीश दीर्घकालीन अवकाश पर चले जाते हैं, बी स्थायी नियुक्ति के लिए कोई उपलब्ध नहीं होता, सी न्यायालय के समकक्ष लंबित वादों में असाधारण वृद्धि होती है और डी न्यायालय के किसी सत्र के लिए न्यायाधीशों का कोरम नहीं होता। तो इसका राइट आंसर होगा डी न्यायालय के किसी सत्र के लिए न्यायाधीशों का कोरम नहीं होता। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए? ए बीस, बी दस, सी आठ, डी पच्चीस। तो इसका राइट आंसर होगा बी दस। अगला क्वेश्चन देखेंगे। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु तक पदधारी रहते हैं? ए पैंसठ वर्ष, बी साठ वर्ष, सी बासठ वर्ष, डी अंठावन वर्ष। तो इसका राइट आंसर होगा ए पैंसठ वर्ष। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। उच्चतम न्यायालय के पहले न्यायाधीश का नाम बताइए जिनके खिलाफ भारत में संसद में महाभियोग का प्रस्ताव पेश किया गया था। A justice Mahajan, B justice Ramaswamy, C justice Subba Rao और डी जस्टिस वीर स्वामी। तो इसका राइट आंसर होगा बी जस्टिस रामास्वामी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन कौन करता है? ए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, बी भारत के मुख्य न्यायाधीश, सी महाधिवक्ता, डी अटार्नी जनरल। तो इसका राइट आंसर होगा बी भारत के मुख्य न्यायाधीश। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। निम्न में से किस निम्न में से भारत के किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में काम किया है? A justice Mehr Chand Mahajan, B justice M Hidayatullah, C justice P N Bhagwati, D justice V K Mukherjee. तो इसका राइट आंसर होगा बी जस्टिस एम हिदायतुल्ला। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। सेवानिवृत्ति के पश्चात सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश वकालत कर सकते हैं। ए केवल सर्वोच्च न्यायालय में, बी केवल उच्च न्यायालय में, सी सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय दोनों में और डी किसी भी न्यायालय में। तो इसका राइट आंसर होगा डी किसी भी न्यायालय में नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे।
कौन सा कानून यह निर्धारित करता है कि उच्चतम न्यायालय की समस्त कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में होगी? ए भारत के संविधान का अनुच्छेद 145, बी भारत के संविधान का अनुच्छेद 348, सी उच्चतम न्यायालय नियमावली उन्नीस सौ छाछठ और डी संसद द्वारा पारित एक अधिनियम छियालीस। तो इसका राइट आंसर होगा बी भारत के संविधान का अनुच्छेद 348। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत में न्यायपालिका है ए स्वतंत्र, बी राष्ट्रपति के अधीन, सी संसद के अधीन और डी प्रधानमंत्री के अधीन। तो इसका राइट आंसर होगा ए स्वतंत्र। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में विवाद के मामलों को किसको प्रस्तुत किया जाता है? ए मुख्य निर्वाचन आयुक्त, बी संसद, सी भारत का उच्चतम न्यायालय और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा सी भारत का उच्चतम न्यायालय। अगला क्वेश्चन देखेंगे। उच्चतम न्यायालय को परामर्शदात्री बनाया गया है। ए अनुच्छेद 124 में, बी अनुच्छेद 137 में, सी अनुच्छेद 143 में और डी अनुच्छेद 148 में। तो इसका राइट आंसर होगा सी अनुच्छेद 143 में। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। न्यायिक पुनरावलोकन का अधिकार किसे है? ए उच्च न्यायालय, बी उच्चतम न्यायालय, सी लोकसभा, डी राष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर होगा बी उच्चतम न्यायालय। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। उच्चतम न्यायालय के न्यायिक पुनरीक्षण कार्य का क्या अर्थ है? ए स्वयं अपने निर्णय का पुनरीक्षण, बी देश में न्यायपालिका के कामकाज का पुनरीक्षण और सी कानूनों की संवैधानिक वैधता का पुनरीक्षण और डी संविधान का आवधिक पुनरीक्षण। तो इसका राइट आंसर होगा सी कानूनों की संवैधानिक वैधता का पुनरीक्षण। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ है कि सर्वोच्च न्यायालय ए को सभी प्रकरणों पर अंतिम अधिकार प्राप्त है, बी राष्ट्रपति के विरुद्ध दोषारोपण कर सकता है, सी उच्च न्यायालय द्वारा निर्णीत प्रकरणों का समालोचन कर सकता है और डी किसी भी राज्य के कानून को अवैध घोषित कर सकता है। तो इसका राइट आंसर होगा डी किसी भी राज्य के कानून को अवैध घोषित कर सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था ए केवल भारत में है, बी भारत और यूएसए में है, सी केवल यूएसए में है और डी केवल यूके में है। तो इसका राइट आंसर होगा सी, इसका राइट आंसर होगा बी भारत और यूएसए में है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे।
निम्नलिखित में से किस मामले को उच्च न्यायालय में प्रत्यक्ष रूप से दाखिल नहीं किया जा सकता है? ए, दो अथवा अधिक राज्यों के बीच विवाद, बी, मूल अधिकारों के अतिक्रमण के विरुद्ध मामला, सी, किसी व्यक्ति की संपत्ति दूसरे द्वारा बलपूर्वक अधिकृत होने से, और डी, उपयुक्त ए और बी दोनों। तो इसका राइट आंसर होगा ए, दो अथवा अधिक राज्यों के बीच विवाद। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। सर्वोच्च न्यायालय किसे हटाने के लिए राष्ट्रपति से सिफारिश कर सकता है? ए, मंत्रिपरिषद के किसी भी सदस्य को, बी, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य को, सी, लोकसभा अध्यक्ष को, और डी, उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा बी, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य को। अगला क्वेश्चन देखेंगे। दो या अधिक राज्यों के बीच किसी विवाद के मामले में निर्णय लेने की सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति क्या कहलाती है? ए, आरंभिक अधिकारिता, बी, सर्वांगीण अधिकारिता, सी, अंतर्निहित अधिकारिता और डी, सलाहकार अधिकारिता। तो इसका राइट आंसर होगा ए, आरंभिक अधिकारिता। अगला क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय की वह रिट आदेश कौन सा है जो किसी प्राधिकार को रद्द करने के लिए लिया जाता है? ए, परमादेश रीट, बी, उत्प्रेरण रीट, सी, अधिकार पृच्छा रीट और डी, बंदी प्रत्यक्षीकरण रीट। तो इसका राइट आंसर होगा सी, अधिकार पृच्छा रीट। अगला क्वेश्चन देखेंगे। लाभ का पद परिभाषित हुआ है ए, संविधान द्वारा, बी, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा, सी, संघीय मंत्रिपरिषद द्वारा और डी, संसद द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा बी, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार से संबंधित है? ए, अनुच्छेद 131, बी, अनुच्छेद 132, सी, अनुच्छेद 134 ए को मिलाकर अनुच्छेद 132 को पढ़ाना, सॉरी पढ़ना और डी, अनुच्छेद 134 ए को मिलाकर अनुच्छेद 133 को पढ़ना। तो इसका राइट आंसर होगा डी, अनुच्छेद 134 ए को मिलाकर अनुच्छेद 133 को पढ़ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। केंद्र और राज्यों के बीच विवादों को तय करने के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति किस अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आती है? ए, अपीलीय क्षेत्राधिकार, बी, सलाहकारी क्षेत्राधिकार, सी, संवैधानिक क्षेत्राधिकार और डी, मूल क्षेत्राधिकार। तो इसका राइट आंसर होगा डी, मूल क्षेत्राधिकार। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे।
भारत का उच्चतम न्यायालय कानूनी तथ्य के मामले में राष्ट्रपति को परामर्श देता है। ए अपनी पहल पर, बी तभी जब वह ऐसे परामर्श के लिए कहता है, सी तभी जब मामला नागरिकों के मूलभूत अधिकारों से संबंधित हो, और डी तभी जब मामला देश की एकता और अखंडता के लिए खतरा पैदा करता हो। तो इसका राइट आंसर होगा बी, तभी वह ऐसे परामर्श के लिए कहता है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन इस आयोग का अध्यक्ष बन सकता है? ए उच्चतम न्यायालय का कोई सेवारत न्यायाधीश, बी उच्च न्यायालय का कोई सेवारत न्यायमूर्ति, सी केवल भारत के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायमूर्ति, और डी केवल उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायमूर्ति। तो इसका राइट आंसर होगा सी, केवल भारत के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायमूर्ति। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के आधारभूत ढांचे के सिद्धांत को स्पष्ट किया। ए गोलकनाथवाद उन्नीस सौ सड़सठ में, बी शंकरी प्रसाद वाद उन्नीस सौ इक्यावन में, सी सज्जन सिंह वाद उन्नीस सौ पैंसठ में, और डी केशवानंद भारती वाद उन्नीस सौ तिहत्तर में। तो इसका राइट आंसर होगा बी शंकरी प्रसाद वाद उन्नीस सौ इक्यावन में। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि संसद को मूल अधिकार में संशोधन करने की शक्ति प्राप्त है, पर वह संविधान के मूल ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती? ए केशवानंद भारतीवाद, बी गोपालनवाद, सी गोलकनाथवाद और डी मिनर्वावाद। तो इसका राइट आंसर होगा ए केशवानंद भारतीवाद। अगला क्वेश्चन देखेंगे। सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? A Hiralal J Kania, B K N Wanchoo, C S S Sikri, D Y V Chandrachud. तो इसका राइट आंसर होगा ए हीरालाल जे कानिया। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में उच्च न्याय उच्चतम न्यायालय की सबसे पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? A Sunanda Bhandare, B Fatima Bibi, C Leela Seth, D Indira Jai. तो इसका राइट आंसर होगा बी फातिमा बीबी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
सिंह संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे प्राप्त है? ए लोकसभा अध्यक्ष, सॉरी यहाँ पे सिंह नहीं होगा, यहाँ होगा, यहाँ है संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे प्राप्त है? ए लोकसभा अध्यक्ष, बी राष्ट्रपति, C attorney general of India और डी सर्वोच्च न्यायालय। तो इसका राइट आंसर होगा डी सर्वोच्च न्यायालय। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। परामर्शदायी अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय किसी विधि के प्रश्न या जनता के लिए विशेष महत्व के तथ्य पर परामर्श देता है जो उसे भेजा जाए। ए संघीय विधि मंत्री द्वारा, बी प्रधानमंत्री द्वारा, सी किसी भी उच्च न्यायालय द्वारा और डी राष्ट्रपति द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा डी राष्ट्रपति द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा पीआईएल लाया गया तब भारत के मुख्य न्यायमूर्ति कौन थे? A M Hidayatullah, B A S Anand, C A M Ahmadi और डी पी एन भगवती। तो इसका राइट आंसर होगा डी पी एन भगवती। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत में सबसे बड़ा अपीलीय न्यायालय कौन सा है? ए उच्च न्यायालय, बी जिला न्यायालय, सी उच्चतम न्यायालय और डी उपभोक्ता न्यायालय। तो इसका राइट आंसर होगा सी उच्चतम न्यायालय। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत के उच्चतम न्यायालय को ए केवल प्रारंभिक क्षेत्राधिकार है, बी केवल अपीलीय क्षेत्राधिकार है, सी प्रारंभिक और अपीलीय क्षेत्राधिकार है और डी प्रारंभिक, अपीलीय और परामर्शदायी क्षेत्राधिकार है। तो इसका राइट आंसर होगा डी प्रारंभिक, अपीलीय और परामर्शदायी क्षेत्राधिकार है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत में किस संवैधानिक पद पर कोई महिला नहीं है, नहीं रही है? ए उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, बी प्रधानमंत्री, सी मुख्य चुनाव आयुक्त, डी लोकसभा अध्यक्ष। तो इसका राइट आंसर होगा ए उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत के शीर्ष न्यायालय की अधिकारिता के अधीन निम्न में से क्या नहीं आता है? ए आरंभिक अधिकारिता, बी कॉलेजिएट अधिकारिता, सी अपीलीय अधिकारिता और डी एडवाइजरी अधिकारिता। तो इसका राइट आंसर होगा बी कॉलेजिएट अधिकारिता। Thank you for watching. अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।